Hello friends, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel. मैं हूं नगमा। आज मैं आपके साथ share करने वाली हूं milkshake की रेसिपी। तो टेस्ट के साथ यहाँ मैं आपकी हेल्थ का भी पूरा ख्याल रखते हुए आज की रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे ड्राई फ्रूट milkshake. उसके लिए यहाँ मैंने लिया है 250 ml full cream milk. अब इसके अंदर ऐड करेंगे एक चौथाई चमची हरी इलायची पाउडर और एक चौथाई चमची हल्दी पाउडर। इसको पकने देंगे एक अच्छा उबाल आने तक। यहाँ दूध बॉईल करने का रीज़न ये है, हम इसमें DRY FRUITS ऐड करेंगे ताकि सारे मेवे अच्छे से जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं और जब हम milkshake बनाएं तो वो बहुत ही स्मूथ बन के तैयार हो। तो दूध में बॉईल आ चुका है, फ्लेम को कर देते हैं ऑफ और देख लेते हैं कि किन मेवों की हमें ज़रूरत है इस milkshake को बनाने के लिए। तो यहाँ लिए है मैंने 10 काजू, 10 बादाम और 10 ही किशमिश। यह है 4 खजूर, 2 tbsp Oats और अभी जो मिल्क हमने बॉईल किया था मैंने वो इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद यह है 2 tbsp घिसा हुआ नारियल। और हेल्दी बनाना है milkshake तो शुगर का इस्तेमाल ना करते हुए 3 tbsp यहाँ मैंने Honey ऐड कर दिया है। बाकी मिठास आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो अब इस बाउल को कर देंगे साइड और 5 से 6 घंटों के लिए इसे इसी तरह से रहने देंगे। उसके बाद इसका एक बहुत ही स्मूथ सा milkshake बना के रेडी करेंगे। तो तैयार है हमारा पहला milkshake यानी कि ड्राई फ्रूट milkshake. आप इसे बना के देखिए, ये टेस्टी तो होता ही है, साथ में ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। वैसे तो इसके अंदर बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, बट ख़ास तौर पर अगर मैं बात करूँ वीकनेस की, यह आपकी बोन्स को बहुत मजबूत बनाता है और आप इसे पी के एक्टिव फील करेंगे। यह आपकी कमज़ोरी को भी दूर करता है। आप इसका सेवन हफ्ते में एक दफ़ा कर सकते हैं। तो चलिए अब बनाते हैं chocolate milkshake. तो chocolate milkshake बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे 4 chocolate biscuit, जो भी आपको पसंद हो, और 10 टुकड़े चॉकलेट के, 2 tbsp शुगर पाउडर और 2 tbsp chocolate syrup. और यहाँ पे चाहिए होगा 250 ml milk. तो देखा आपने कितने झटपट से दोनों milkshake बनके तैयार हो गए। आप भी इसे बनाइए और एंजॉय करिए milkshakes को और मुझे फीडबैक दीजिए कि आपको ये milkshake की रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल its Lazeez को subscribe कीजिए, पास में लगे bell icon को प्रेस कीजिए। मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए गुड बाय एंड अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।